Hello everyone, आज का हमारा topic number of positive divisors and sum of positive divisors, आज हम इनको फाइंड करना सीखेंगे। ठीक है, कैसे? देखो, अगर हमारे पास मान लीजिए कोई नंबर फोर दे रखा है, ठीक है जी, इसके हमें बताने कि नंबर ऑफ पॉजिटिव divisors कितने होंगे, कि इस नंबर को कौन कौन नंबर डिवाइड करता है। ठीक है जी, एक तो वन डिवाइड करेगा, एक टू डिवाइड करेगा, एक फोर डिवाइड करेगा। ठीक है, अगर मैं यहाँ से टेन लिखूं तो टेन को डिवाइड कौन कौन करता है, एक वन करता है, एक टू, एक फाइव और एक टेन। ठीक है जी, तो इसके नंबर ऑफ पॉजिटिव divisors कितने हो गए, थ्री। ठीक है जी, इसके नंबर ऑफ पॉजिटिव divisors कितने हो गए, फोर हो गए, राइट, इसके थ्री हो गए, इसके फोर हो गए। ठीक है जी, अगर मैं एटीन लिख दूं तो इसके पॉजिटिव divisors कौन कौन हो जाएंगे हमारे पास, एक वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है जी, और उसके बाद नाइन एंड एटीन। ठीक है, ये इसके पॉजिटिव divisors हो जाएंगे। कितने पॉजिटिव divisor हुए इसके, इसके हो गए जी एक दो तीन चार पाँच छः, इसके पॉजिटिव divisors हो गए हमारे पास सिक्स। ठीक है, यहां तक तो बात ठीक थी। अगर मैं ऐसे लिख दूं पाँच सौ छिहत्तर, इसके पॉजिटिव divisors बताओ कितने होंगे, छह सौ तीस, इसके बताओ कितने होंगे, टू सेवेंटी, इसके बताओ पॉजिटिव divisors कितने होंगे, कौन कौन होंगे। ठीक है जी, यानी कितने पॉजिटिव divisors होंगे इतने, इसकी काउंटिंग बता दो कितनी होगी। यहाँ से हमने बता दिया थ्री हो गए, यहाँ से बताया हमने फोर होंगे, यहाँ से बताया सिक्स होंगे। अगर ये नंबर इस टाइप से आ जाए तो, अगर मैं ये कह दूँ सत्रह दो सौ चालीस, इसके पॉजिटिव divisors कितने होंगे, तो आप कैसे बताओगे? क्या आप ऐसे काउंट करोगे, चेक करोगे कि ये वन के टेबल में आता है नहीं आता, टू के टेबल में आता है नहीं आता, थ्री से डिवाइड होगा नहीं होगा, कैसे चेक करोगे? ऐसे चेक करोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। ठीक है जी, उस चीज़ से बचने के लिए हम यहाँ पे एक formula यूज करेंगे। ठीक है जी, और formula क्या है उसकी बात करते हैं। अगर हमारे पास if n is a positive divisor, ठीक है जी, n हमारे पास पॉजिटिव divisors हैं और n इस प्रकार से लिखा गया है सच that जो n है वो क्या है जी, p1 की पावर k1, p2 की पावर k2, p3 की पावर k3, p4 की पावर k4 and so on. ठीक है, इस प्रकार से हमारे पास है, राइट। जहां पर k1 k2 क्या है, ये हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स हैं, वेयर इसको मैं के आई लिख दूं, के आई क्या है, greater than is equal to one है, वन पुट करोगे तो के वन आ जाएगा, टू पुट करोगे के टू आ जाएगा। ये सारे क्या है, या तो वन के बराबर है या वन से बड़े हैं। ठीक है जी, ओके, पॉजिटिव होने चाहिए, ध्यान रखना। ठीक है, ये हमारे पास हो गया। एंड जो ये P one P two P three है, P one P two P three and so on are distinct primes.
अगर ये डिस्टिंक्ट प्राइम है तो उस केस में नंबर ऑफ positive divisors हमारे पास कितने हो जाएंगे, number of positive divisors. इसको हम डिनोट करते हैं डी एन से, हाँ जी, और टाउ एन से। इसको डिनोट करने के हमारे पास दो सिंबल हैं, डी एन और टाउ एन। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, अब देखो जो भी पावर लिखी हुई है के वन, उसमें वन ऐड कर दो, मल्टीप्लाई के टू उसमें वन ऐड कर दो, मल्टीप्लाई के थ्री उसमें वन ऐड कर दो, ठीक है, एंड सो ऑन, आगे तक इस प्रकार चलता जाएगा, ठीक है। जैसे बात करते हैं हम यहाँ पे, मान लेते हैं क्वेश्चन लेते हैं 630, इसके में बताने हैं positive divisors कितने होंगे, ठीक है जी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस 630 के फैक्टर्स करेंगे, प्राइम फैक्टर्स। तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगा, चलो 3 से कर लेते हैं, 3 से भी हो जाता है, 3 टू जा थ्री वन जा जीरो, फिर 3 से करेंगे 70, फिर 2 से करेंगे तो हमारे पास आएगा 35, फिर 5 से करेंगे तो आएगा 7, फिर 7 से करेंगे तो आएगा हमारे पास 1, ठीक है जी। तो 630 को हम कैसे लिख सकते हैं, 2 उसकी पावर 1, फिर 3, 3 की पावर 2, फिर 5, 5 की पावर 1, फिर 7, 7 की पावर 1, ठीक है जी। ये हमारे पास हो गया। ओके, हमें निकालने इसके number of positive divisors. Number of positive divisors तो मैं क्या लिख दूँ इसको, डी एन या एन की जगह पे 630, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, अब सबसे पहले हमें क्या चेक करना है, इसकी पावर्स। पावर कौन है इसकी, 2 की पावर 1, तो 1, उसमें 1 ऐड कर दो अपने पास से, मल्टीप्लाई 2 है पावर तो में 1 ऐड कर दो, मल्टीप्लाई 1 है पावर 1 में 1 ऐड कर दो, फिर 1 है पावर 1 में 1 ऐड कर दो, ठीक है जी। इनके, इनको जोड़ो, कितना आएगा 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, तो 2 3 जा 6, 6 2 जा 12 और 12 2 जा 24, ठीक है जी। तो यहाँ से हमने क्या बताया कि इस नंबर को डिवाइड करने वाले पॉजिटिव नंबर्स 24 हैं, ठीक है जी। 24 ऐसे नंबर है जो इसको कंप्लीटली डिवाइड करते हैं। बात की है पॉजिटिव नंबर्स की, ठीक है जी। अगर नेगेटिव की बात करेंगे तो सेम नेगेटिव भी इतने ही हो जाएंगे, ठीक है। 24 पॉजिटिव है तो 24 नेगेटिव हो जाएंगे, तो टोटल, टोटल 48 हो जाएंगे। लेकिन हम बात करते हैं एग्जाम के अंदर, क्वेश्चंस के अंदर positive divisors की, तो वो हमारे पास हो गए 24, ठीक है जी। और क्वेश्चन देखते हैं, मान लीजिए हमने एक क्वेश्चन ले लिया 270, ठीक है। इसके निकालने पर positive divisors कितने होंगे, सबसे पहले इसके फैक्टर्स करो, 3 9 जा, फिर करेंगे हम 3 3 जा, फिर करेंगे हम यहाँ से 3 10 और 2 से आएगा ये 5, ठीक है जी। ये हमारे पास हो गया। अब 270 को हम कैसे लिखेंगे, 270 को लिखेंगे 2 कितनी बार है, एक बार है, मल्टीप्लाई 3 कितनी बार है, 3 बार है, मल्टीप्लाई 5 कितनी बार है, एक बार है, ठीक है। अब हमें यहाँ से निकालना है इसका डी एन, यानी डी 270।
या tau two seventy, number of positive divisors, तो पावर कितनी है वन, वन में वन ऐड कर दो, मल्टीप्लाई, पावर कितनी है थ्री, थ्री में वन ऐड कर दो, मल्टीप्लाई, पावर कितनी है वन, वन में वन ऐड कर दो, तो one plus one two, multiply three plus one four, multiply one plus one two, तो टू फोर जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। तो टू सेवेंटी को एग्जैक्टली डिवाइड करने वाले सिक्सटीन नंबर्स हैं जी, सिक्सटीन पॉजिटिव नंबर्स हैं, राइट। ठीक है, ये बात हुई यहाँ पे किसकी, नंबर ऑफ positive divisors की। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। ठीक है जी, चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, मान लेते हैं हंड्रेड है कोई नंबर, हंड्रेड को डिवाइड करने वाले कितने नंबर्स हैं, तो टू से डिवाइड करेंगे फिफ्टी, टू से करेंगे ट्वेंटी फाइव, फाइव से करेंगे फाइव, फाइव से करेंगे वन, तो ये हंड्रेड को हम लिख सकते हैं टू की पावर टू मल्टीप्लाई फाइव की पावर टू। ठीक है जी, तो अब जल्दी से लिखेंगे चीज़ें डायरेक्ट ऐड करके। डी एन हमारे पास टू में वन ऐड कर दो थ्री, मल्टीप्लाई टू में वन ऐड कर दो थ्री, आंसर इज नाइन। ठीक है, तो हंड्रेड को एग्जैक्ट डिवाइड करने वाले नाइन नंबर्स हैं। ठीक है, अब ये नाइन नंबर्स कौन कौन से हो सकते हैं, ये तो आप सोच सकते हो ना, नाइन नंबर्स तो आसान निकालना। हाँ जी, one two five ten twenty five fifty, इस टाइप से हमारे पास हो जाएंगे। ठीक है, टोटल नंबर हमारे पास कितने हो गए जी, नाइन, राइट। अब बात करेंगे यहाँ से sum of positive divisors. अब जो भी डिवाइजर्स आए हैं, ठीक है, डिवाइड करने वाले जो कोई भी हो, उन सबको अगर हम ऐड कर दें तो आंसर क्या आता है, ठीक है, उसकी बात करेंगे, राइट। ठीक है जी, sum of positive divisors. मान लेते हैं हमारे पास एक नंबर है सिक्स, सिक्स को डिवाइड करने वाले हैं वन टू थ्री और सिक्स। ठीक है जी, सिक्स भी है यहाँ पे, राइट। सिक्स को डिवाइड करने वाले वन टू थ्री और सिक्स, ये चार नंबर हमारे पास है, तो इनको ऐड करो तो हमारे पास कितना आता है, one three one two three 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 six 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 twelve, total sum कितना आएगा हमारे पास, ट्वेल्व आएगा। ठीक है जी, किसको डिवाइड करने वाले टोटल नंबर्स का सम हमारे पास क्या जी, ट्वेल्व है। ठीक है, इसी प्रकार से टेन लिखता हूँ मैं, वन टू फाइव, उसको डिवाइड करने वाला टेन भी होगा। ठीक है, हो सकता है मैंने पिछले जो एग्जाम्पल किए उनमें लास्ट वाला नंबर ना लिखा हो तो उसको ठीक कर लेना। ठीक है, उसमें टेन लिख देना अगर नहीं लिखा है तो। तो अब यहाँ से हमें निकालना है इसका सम, तो इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, three, three plus five eight, eight plus ten eighteen. ठीक है जी, इसको डिवाइड करने वाले जो नंबर्स हैं उनका सम हमारे पास क्या है जी, एटीन है, राइट। ठीक है, पॉजिटिव की बात करता है, ठीक है जी, तो ये तो हो गए हमारे पास छोटे छोटे नंबर्स। अगर हम नंबर्स यहाँ पे बड़े नंबर आ जाए तो क्या करेंगे, ठीक है जी, बड़े नंबर्स आ जाए तो क्या करोगे, कुछ नहीं करना, सेम काम करना है ऐसे। देखो n हमारे पास positive divisors है such that n is equal to P one की पावर के वन, पी टू की पावर के टू, पी थ्री की पावर के थ्री एंड सो ऑन। इस प्रकार से जहाँ पे के आई क्या है ग्रेटर देन इक्वल टू वन है and P one P two P three and so on, ये हमारे पास क्या डिस्टिंक्ट प्राइम्स है। ठीक है जी, और जो हमारे पास sum of all positive divisors, sum of all positive divisors. इसको डिनोट करते हैं हम सिग्मा एन से, ठीक है। सिग्मा का मतलब समेशन होता है, ऐड करना होता है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, जो P1 था, हमने पावर की थी अभी क्या, के वन प्लस वन की थी ना, कर दो जी के वन प्लस वन, ठीक है। इसमें से माइनस वन कर दो, ठीक है जी। फिर P2 की power K two plus one minus one कर दो, फिर P3 की power K three plus one minus one कर दो, एंड सो ऑन। और इसको डिवाइड कर दो पी वन माइनस वन से, इसको डिवाइड कर दो पी टू माइनस वन से, जो नीचे नंबर लिखे हैं, इसको डिवाइड कर दो पी थ्री माइनस वन से, ठीक है जी। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सोल्व कर देंगे इस फॉर्मूले की हेल्प से, ठीक है। एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लेते हैं हमारे पास कोई 250 है, ठीक है जी, हमने एग्जाम्पल ले लिया एक। इसके हमें निकालना है sum of all positive divisors, यानी सिग्मा एन हमें फाइंड करना है। तो इसको करेंगे 5 से, ये आएगा हमारे पास 50, 5 से करेंगे ये आएगा 10, 5 से करेंगे ये आएगा 2, ठीक है। तो 250 को हम कैसे लिख सकते हैं, 2 की पावर 1 मल्टीप्लाई 5 की पावर 3। अब हमें निकालना है इसका sum of all positive divisors, that is sigma N, sigma 250। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर क्या है 2, तो 2 की पावर में एक ऐड करके लिख दो, यानी पावर क्या 1, 1 में 1 ऐड करोगे 2 माइनस वन अपॉन टू माइनस वन, ठीक है जी। फिर 5 है, तो 5 की पावर में क्या करना है, के टू प्लस वन पावर में एक ऐड कर दो, 4 माइनस एक अपॉन में जो नंबर है 5 माइनस वन, ठीक है जी। तो अब यहाँ से क्या बनेगा, टू टू जा फोर, फोर माइनस वन थ्री, टू माइनस वन वन, यहाँ से बनेगा 5 की पावर 4 निकालेंगे हम यहाँ से, ठीक है जी। तो 5 की पावर 4 हमारे पास हो जाएगा पाँच एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस माइनस एक, छः सौ चौबीस अपॉन में चार, ठीक है, ये हमारे पास बन जाएगा, ठीक है जी। अब ये नंबर हमारे पास क्या डिवाइड होगा, इससे डिवाइड होना चाहिए क्योंकि हमें सम निकालना है। तो यहाँ से करेंगे इसको 3 मल्टीप्लाई, इसको कट करेंगे तो फोर वन जा फोर, टू बचे चार पंजे बीस, दो बच गए चार छः चौबीस, एक सौ छप्पन। तो इसके मल्टीप्लाई कर दो, तीन छः अट्ठारह, तीन पंजे पंद्रह और एक सोलह, तीन एकम तीन एक चार। तो इनका जो टोटल सम आएगा वो आएगा जी 468, ठीक है। कोई और एग्जाम्पल देखते हैं। मान लेते हैं हम लेते हैं यहाँ से 720, ठीक है जी। इस नंबर के जो पॉजिटिव divisors हैं उनका हमें सम फाइंड करना है, ठीक है जी। करते हैं सम फाइंड। इसके पहले प्राइम फैक्टर करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे तो 2 से डिवाइड हो जाएगी 360 पे, ठीक है जी। 2 से डिवाइड हो जाएगा जी 180 पे, 2 से हो जाएगा 90 पे, ठीक है जी। 2 से हो जाएगा 45 पे, फिर 5 से डिवाइड हो जाएगा 9 पे, फिर 3 से हो जाएगा 3 पे, फिर 3 से हो जाएगा 1 पे, ठीक है जी। तो 720 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 कितनी बार है, 1 2 3 4, तो 2 की पावर 4 मल्टीप्लाई, फिर 3 कितनी बार है, 2 बार, 3 की पावर 2 मल्टीप्लाई, फिर 5 कितनी बार है, एक बार, तो 5 की पावर 1, ठीक है। हमें निकालना है इसका sum of divisors.
यानी इसके डिवाइजर्स का सम, ठीक है। हमें क्या करना है, जो प्राइम दे रखा है वो लिख दो, इसकी पावर में एक ऐड करके लिख दो, four plus one five minus one upon two minus one, ठीक है जी। थ्री की पावर में एक ऐड करके लिख दो, three minus one upon three minus one, जो यहाँ पे लिखेंगे वो यहाँ पे लिख देना, ठीक है जी। फिर क्या करेंगे, फाइव की power two minus one upon five minus one, ठीक है। इन सब के बीच में कुछ नहीं लगा है तो यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लिकेशन है, राइट। अब टू की पावर फाइव हमारे पास होता है जी बत्तीस, बत्तीस में से एक घटाएंगे तो इकतीस अपॉन में वन। फिर थ्री की पावर थ्री होता है सताईस, सताईस में से घटाएंगे तो छब्बीस अपॉन में दो। फिर पच्चीस माइनस एक चौबीस अपॉन में चार, ठीक है जी। ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ से इसको कट कर दो, टू से कट करेंगे तो थर्टीन आएगा, चार से कट करेंगे तो छः, छः पे जाएगा हमारे पास। तो ये बनेगा हमारे पास थर्टी वन मल्टीप्लाई तेरह छिक अठहत्तर, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। तो अठहत्तर की इकतीस की मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ सात तीन आठ चौबीस, तीन सात इक्कीस और दो तेईस, आठ ग्यारह चार दो, तो इसका जो आंसर आता है वो आता है जी चौबीस अट्ठारह, ठीक है। यानी हमारे पास जो सात सौ बीस नंबर है इनके जितने भी डिवाइजर्स होंगे उन सभी डिवाइजर्स का जो सम आएगा वो सम कितना आएगा जी, चौबीस सौ अट्ठारह, ठीक है जी। और सात सौ बीस के अगर मैं बात करूं कि number of divisors कितने होंगे वो भी निकाल लेते हैं, चलो टाउ एन भी निकाल लेते हैं। नंबर ऑफ positive divisors क्या करना है, पावर में एक ऐड कर दो तो चार प्लस एक मल्टीप्लाई, पावर में एक ऐड कर दो दो प्लस एक मल्टीप्लाई, पावर में एक ऐड कर दो वन प्लस वन, तो ये बनेगा हमारे पास पाँच मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई दो, तो पाँच दूनी दस, दस तिया तीस। इसके टोटल डिवाइजर्स तीस हो जाएंगे जी, थर्टी डिवाइजर्स होंगे सात सौ बीस को डिवाइड करने वाले थर्टी नंबर्स होंगे, थर्टी पॉजिटिव नंबर्स, ठीक है जी। उन सभी पॉजिटिव नंबर्स का जो सम आएगा वो सम हमारे पास हो जाएगा चौबीस अट्ठारह, ठीक है। अगर ये कहता है कि सभी नंबर्स का सम निकालो तो वहाँ पे सम क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों, इतना ही नेगेटिव का होगा इतना ही पॉजिटिव का होगा, दोनों को ऐड करेंगे तो इफेक्ट कैंसिल आउट कर देंगे तो जीरो बना देंगे, ठीक है जी। तो ये हुई हमारे पास number of positive divisors और सम ऑफ positive divisors की बात। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, see you, thank you for watching.